कैसे हैं आप सब? गाइस, हमारा आज का वीडियो है हाइड्रोसील के बारे में। हाइड्रोसील पुरुषों में होता है, इसके कारण, नुकसान और इलाज के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, कोई सवाल हो तो कमेंट करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने अबाउट में ऐड किया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हाइड्रोसील के कारण, नुकसान और इलाज क्या है। पुरुषों यानी मेल्स का वह रोग जिसमें एक या दोनों अंडकोश में पानी भर जाता है उसे हाइड्रोसील कहते हैं। यह एक थैली की तरह फूल जाते हैं या एक साइड या फिर दोनों साइड हो सकता है। न्यूबॉर्न बेबीज़ को में हाइड्रोसील होना आम है। पेट में यानी गर्भ में बच्चे के विकास के दौरान अंडकोश पेट से ट्यूब के माध्यम से अंडकोश की थैली यानी स्क्रोटम में उतरते हैं। हाइड्रोसील तब होता है जब यह ट्यूब बंद ना होकर खुले ट्यूब के माध्यम से पेट में, पेट से नालियों से आते हैं और स्क्रोटम में फंस जाता है। इस कारण स्क्रोटम फूल जाता है। बच्चे में यह जन्म के कुछ समय में ठीक हो जाता है। और जो मेल्स होते हैं पुरुषों में इसके कार इसका कारण टेस्टिकल के आसपास अधिक फ्लूइड का निर्माण का बनना है, जो कि बहुत अधिक बन बन रहा है। यह ड्रेन नहीं होता, यह टेस्टिकल के ऊपर चोट लग जाने से भी हो सकता है। हाइड्रोसील के कारण इन्फेक्शन हो सकता है। अब जान लेते हैं हाइड्रोसील को और किस नाम से जाना जाता है। इसे इस, इसे प्रोसेस वजाइनेलिस या फिर पेटेंट प्रोसेस वजाइनेलिस भी कहा जाता है। अब आप जान लें हाइड्रोसील क्या है। एक हाइड्रोसील में अंडकोश टेस्टिकल घेरते हुए एक फ्लूइड से भरा सैक बन जाता है, जिसे स्क्रोटम में सूजन आ जाती है। हाइड्रोसील नवजात जो न्यूबॉर्न बेबीज़ होते हैं उनमें आमतौर पर होता है और आमतौर पर जीवन के पहले वर्ष में इलाज के बिना ही गायब हो जाता है। एडल्ट यानी पुरुषों में स्क्रोटम के भीतर सूजन या चोट के कारण हाइड्रोसील होता है। हाइड्रोसील किस कारण होता है? बच्चों में कॉन्जेनिटल हाइड्रोसील यह आमतौर पर तब होता है जब वह वह माध्यम जिसके माध्यम से अंडकोश पेट से नीचे उतरते हैं ठीक तरह से बंद नहीं हो पाते या फिर खुल जाता है। इस कारण पेट में अंडकोश की थैली में जो लिक्विड उतरता रहता है जिससे हाइड्रोसील हो जाता है। और एडल्ट्स में अंडकोश में सूजन या चोट के कारण हाइड्रोसील हो सकता है या सूजन संक्रमण के कारण भी हो सकता है। हाइड्रोसील के सिम्टम क्या हैं? टेस्टिकल यानी अंडकोश का सूज जाना, स्क्रोटम में पानी भर जाना, जिससे यह पानी से भरे गुब्बारे जैसे दिखने लगता है। ये हाइड्रोसील के सिम्टम्स हैं। अब बात करते हैं हाइड्रोसील के लिए टेस्ट कैसे किया जाता है, यानी उसकी जांच कैसे की जाती है। इसमें सबसे पहले फिजिकल एग्ज़ाम किया जाता है। स्क्रोटम का सूजन दिखता है लेकिन इसमें छूने पर दर्द नहीं होता। टेस्टिकल पत, टेस्टिकल पता नहीं चल लगते क्योंकि उनके चारों ओर फ्लूइड जमा होता है। स्क्रोटम पर फ्लैश फ्लैश की लाइट चमकाने से पानी से भरा पानी से भरा होने के कारण यह चमक जाता है। जब आप उस पर फ्लैश लाइट दिखाएंगे तो यह चमक जाएगा। डायग्नोसिस को कंफर्म करने के लिए अल्ट्रासाउंड किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं हाइड्रोसील के लिए इलाज क्या है। एस्पिरेशन में फ्लूइड को फाइन नीडल से निकाला जाता है, लेकिन इसमें दोबारा होने के चांस बढ़ जाते हैं। इंग्यूनल हार्निया के केस में इलाज तुरंत सर्जरी के सर्जरी की जाती है। सर्जरी बहुत ही मुश्किल है और इसे कराने से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। सर्जरी एनेस्थीसिया देकर की जाती है और कुछ घंटों में अस्पताल से छुट्टी दे दी जाती है। हाइड्रोसील के केस में एक और सवाल आता है, क्या एक बच्चे के दोनों हार्निया और हाइड्रोसील हो सकते हैं? हाँ जी, हो सकते हैं। आमतौर पर टेस्टिकल पेट के अंदर बनते हो बनते होते हैं। बच्चे के जन्म के पहले टेस्टिकल पेट से स्क्रोटम के नीचे उतर जाते हैं। यह प्रोसेस एक कनेक्शन के द्वारा हो कनेक्शन के ज़रिए होता है, जिसे प्रोसेस वजाइनलिस कहते हैं। ये पेट और अंडकोश के बीच का कनेक्शन आमतौर पर जन्म के समय बंद हो जाता है। कुछ बच्चों में यह खुला रहता है। इसमें आंतें चली जाती हैं और एक हार्निया के रूप में दिखाई देती हैं। और अगर प्रोसेस वजाइनलिस के ओपनिंग बहुत छोटी है तो आंतें तो नहीं, लेकिन पेट का फ्लूइड फ्लूइड स्क्रोटम में जाकर हाइड्रोसील कर देता है। अब बात करते हैं हाइड्रोसील के लिए सर्जरी क्या है।
अगर बात करें बच्चे की तो बच्चे के केस में सर्जन ग्रोइंग एरिया के फोल्ड में एक छोटा सर्जिकल कट कर फ्लूइड को ड्रेन कराते हैं। सर्जन टांके के साथ मांस, मांसपेशियों की दीवारों को मजबूत करते हैं। इसे हार्निया रिपेयर कहा जाता है। बड़ों में यह स्क्रोटम में लगाया जाता है, यानी जो कट होता है वो स्क्रोटम में लगाया जाता है। सर्जरी की बात तो हो गई, अब बात करते हैं किन लोगों में ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसमें कोई भी एडल्ट हो, मेल्स हो, जिसे छोटे या बड़े आकार का हाइड्रोसील है, उसे हाइड्रोसील ऑपरेशन की ज़रूरत होगी। अब बात करते हैं हाइड्रोसील जब जिसको होता है उसके, उसे रिकवरी में कितना टाइम लगता है। ग्रोइन एरिया और स्क्रोटम में सूजन या चोट दो से तीन हफ्ते में ठीक हो जाते हो, हो सकती है। सर्जरी के चार से सात दिन के बाद आप शायद काम या फिर स्कूल भी जाने लगेंगे, लेकिन आपको डिफ़िकल्ट एक्सरसाइज और भारी सामान उठाने से दो से चार हफ्ते बचना होगा। मीन्स रिकवरी के लिए आपको थोड़ा टाइम देना होगा। अब बात करते हैं अगर किसी को हाइड्रोसील है तो उसे किससे बात करनी चाहिए, यानी किससे कंसल्ट करना चाहिए। तो आप एक जनरल सर्जन या फिर यूरोलॉजिस्ट से इस बारे में कंसल्ट कर सकते हैं। और अगर हाइड्रोसील के सिम्टम हैं तो तुरंत डॉक्टर से कांटेक्ट करें, जिससे किसी दूसरे रोग हो, रोग को होने से बचा जा सके। और अगर दर्द और स्क्रोटम में स्क्रोटम का आकार बढ़ रहा है तो तुरंत अंडकोश को किसी भी डैमेज से रोकने के लिए उसका इलाज तुरंत कराएं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको हाइड्रोसील है तो उसका इलाज तुरंत कराएं, डॉक्टर से तुरंत मिलें। I hope कि मैंने आपके सारे सवालों के जवाब दे दिए होंगे और हाइड्रोसील के बारे में हर एक सवाल का जवाब दिया है, मैंने पूरी कोशिश की है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कोई सवाल हो तो कमेंट करें। Thank you.